गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज से मैं क्लास टेंथ के स्टूडेंट के लिए सोशल साइंस का MCQ लेके आ रहा हूँ और इसके रिस्पॉन्स के बाद मैं आप लोगों को इसका नेक्स्ट MCQ प्रोवाइड कराऊंगा। तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और यदि आपको ये कैसा लगा ये कमेंट करके अवश्य बताएं। और एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को देना चाह रहा हूँ कि यदि आप लोगों ने इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया, इस video की लाइक थर्टी मैंने रखा है, तो थर्टी प्लस अगर लाइक्स आते हैं तो तभी मैं आप लोगों को इसका सेकेंड पार्ट, ये part-1 है, इसका सेकेंड पार्ट मैं आप लोगों को अवेलेबल कराऊंगा। तो आइए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है कि इन बेल्जियम, यानी कि बेल्जियम में जो फ्रेंच कम्युनिटी की परसेंटेज क्या थी? इसका सही आंसर है forty percent, fifty nine percent Dutch community की का था, जबकि ब्रुसेल्स में ये अलग था, कितना था इसी में हम आगे देखेंगे। अगला क्वेश्चन है power struggle demanding separate Eelam was launched by, यानी कि पावर स्ट्रगल की जो डिमांडिंग थी, डिमांड था सेपरेट एलम, यानी कि एक अलग व्यवस्था की, वो किसकी डिमांड थी? तो उसका सही आंसर होगा तमिल, तमिलियंस, यानी कि तमिल वाले बोलने वाले लोगों की डिमांड थी। अगला क्वेश्चन है Belgium shares its border with, Belgium अपना बॉर्डर किसके साथ शेयर करता है? इसका सेंस ये है, तो पहला है फ्रांस, इसके साथ भी करता है, जर्मन के साथ भी करता है, लग्जमबर्ग वर्ग के साथ भी करता है, और इसके अलावा एक और कंट्री है जिसका नाम है नीदरलैंड, उसके साथ भी ये अपना बॉर्डर शेयर करता है। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑल ऑल द एबव, यानी कि सारे सही हैं इसके। An act of recognising Sinhala, यानी कि कब सिन्हला को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने के लिए साइन किया गया था? तो देखिए 1948 में तो श्रीलंका इंडिपेंडेंट हुआ था, तो इसका एक्ट बना 1954 में तो नहीं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1956। Next question, power sharing is good by to ensure the stability of, stability किस चीज़ की स्टेबिलिटी? तो पॉलिटिकल ऑर्डर की स्टेबिलिटी, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। यानी कि पॉलिटिकल ऑर्डर, पावर शेयरिंग एक अच्छी बात है, यानी कि अच्छा तरीका है, किस लिए, किसके स्टेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पॉलिटिकल ऑर्डर को इंश्योर करने के लिए।
Power shared among government at different levels is also called, यानी कि अलग-अलग लेवल पे, यानी कि पहले फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तो ये जो ले-, लेवल कहलाता है ये कहलाता है आपका वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन। नेक्स्ट देखिए, Belgium has worked on the principle of accommodation के प्रिंसिपल पे ये काम करता है, यानी कि सूझबूझ। अगला क्वेश्चन है, majoritarianist constitution was adopted by, यानी कि मेजोर ये मेजोरिटेरियनिस्ट कॉन्स्टिट्यूशन किसके थ्रू एडॉप्टेड किया गया था? इसका सही आंसर है Sri Lanka. Next question, the capital of Belgium, Belgium का कैपिटल ब्रुसेल्स है। अगला क्वेश्चन है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, इस स्टेटमेंट के तरफ ध्यान दीजिए। Sri Lanka is facing the problem because, Sri Lanka problem face कर रहा है क्यों? क्योंकि supporting the Tamilians in the state, तो तमिलियंस को स-, तो सपोर्ट नहीं कर रहे थे, तो इसलिए ये गलत हो गई, हो जाएगा। Power sharing increases the possibility of conflict between, increases है, देखिए जबकि डिक्रीज करता है कन्फ्लिक्शन को, ये डिक्रीज करता है सोशल ग्रुप के बीच, तो ये भी गलत है। उसके बाद है Belgium and Sri Lanka are two similar causes in struggle of people, यानी कि एक दूसरे से मिलता हुआ था, यहाँ पे भी एथनिक ही था और यहाँ पे भी एथनिक है, तो इस-, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ओनली थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए, what is the ethnic composition of capital, capital city Brussels. Brussels में क्या था एथनिक कंपोजिशन? तो देखिए 80% डच और 20% फ्रेंच, फ्रेंच तो था ही नहीं, ये गलत हो जाएगा। 60% डच तो कहीं भी नहीं था, तो ये भी गलत हो गया। अब 59% डच था और 40% फ्रेंच था ये एंटायर कंट्री में, लेकिन हमसे क्या पूछा जा रहा है कि ब्रुसेल्स में, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए अगले क्वेश्चन में दिया हुआ है, consider the following two statements on power sharing and select the answer using the code given below.
अब देखिए, power sharing is good for democracy, ये सही है। It helps the reduce the possibility of conflicts, ये भी सही है। कन्फ्लिक्ट को ये रिड्यूस करता है, कम करता है, तो ये भी सही है। इसका मतलब इसके ये दोनों ही सही है, यानी कि both first and second are true. Next, which language is mainly spoken in Flemish region? Flemish region कहते हैं डच बोलने वाले रीजन को, ठीक है। इसका सही आंसर हो जाएगा डच। नेक्स्ट देखिए question, where is the headquarter? Quarter यहाँ पे ग्रामेटिकली मिस्टेक्स है, क्वार्टर्स होगा। Where is the headquarters of European Union? इसका सही आंसर हो जाएगा ब्रुसेल्स। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, dash was started in Sri Lanka due to destruct between two community, यानी दो कम्युनिटी के बीच में डिस्ट्रक्शन होने के कारण क्या शुरू हो गया था? तो उसका सही आंसर है सिविल वॉर। नेक्स्ट है, Belgium shifted from unitary form of government to federal form, यानी कि यूनिटरी में तो पहले था, अब वो फेडरल सिस्टम में अपने आप को शिफ्ट कर लिया। अगला क्वेश्चन है, in federalism power is divided between various constituents units and, यानी कि पावर जो था वो वेरियस कॉन्स्टिट्यूशन कंस्टिट्यूएंट यूनिट्स और स्टेट के बीच, सॉरी सेंट्रल अथॉरिटी के बीच में डिवाइड किया गया था। Central authority plus various constituent unit से मिला के ही होता है फेडरलिज्म। नेक्स्ट देखिए, in federal system central government can not order to state government, यानी कि फेडरल सिस्टम में कभी भी सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर नहीं देती है, रिक्वेस्ट कर सकती है लेकिन ऑर्डर नहीं देती है। कमिंग टुगेदर फेडरेशन कहाँ पे है? तो यूएसए, क्योंकि यूएसए में सब एक छोटे-छोटे स्टेट जो है ना एक साथ मिलके एक बड़े बिग ग्रुप बनाते हैं, बिग स्टेट का फॉर्मेशन करते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा USA. The holding together federation ये इंडिया में है, बाकी सब जगह कमिंग टुगेदर फेडरेशन है। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। नेक्स्ट पार्ट में हम इससे आगे की बात करेंगे। तब तक के लिए have a nice day. Thank you, thank you for watching.